जैहिन दोस्तों आज हम question करेंगे जो हमने last time जो previous video थी उससे आगे कोगी कुछ questions और आपको बता दें कि हम question solve कर रहे हैं जो most expected question है आने वाले exams में हो सकता है कि इनकी समभावना है कि ये आ सकें तो उनको solve करेंगे उससे हमारी कुछ revision हो जाएगा और साथ में कुछ exams की practice हो जाएगी तो पहला question है the present district of Hamirpur was in erstwhile princely state of तो इसका जो answer रहेगा तो जो option है उसके according जो इसका answer रहेगा वो रहेगा तो इसका answer रहेगा option A तो आप सब को बताए होगा कि कांगरा district के जो 1966 के बाद जो इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया था और 1972 में हमितपुर और उनार establish हुआते हैं next question है दबलासपूर की कहानी was written by तो इसके options है अक्षर सिंग, हर्द्याल सिंग, विसी ओहरी, किशोरी लाल वैद्या तो जो इस question का answer रहेगा 49 का option A, अक्षर सिंग next question है the famous shrine of Jolamukhi is in the district of Chamba, Hamikpur, Kangda, Una, तो इसका right option रहेगा option C, Kangda okay next question है there is a sun temple at तो Himachal में एक sun temple है which is in Nirat okay the place of 84 temples is बर्मौर, सुन्दनगर, बर्टसर, अर्की तो इसका right answer रहेगा बर्मौर okay next question है the dialect spoken in Blaspur district is बगाती, कांगडी, महास्वी, कहलूरी तो आपको सबको बताए कि Blaspur को old name कहलूर था तो इसके जो अंसर होगा कहलूरी next question है चंद्रा एंड भागा रिवर मीट नियर बागसू, चंद्रा नगर, केलॉंग, ब्लास्पुर तो जो चंद्रा एंड भागा नियर जो चिना बनाती है वो एक प्लेस है जिसका आम है टांडी इसका जो आप्शन हमें मीट करता है यहां पर किलॉंग next question है गंशाम ठाकुर इस politician, mountaineer, singer, writer तो 55 जो question का answer रहेगा option B, mountaineer तो आप comment box में बता सकते हैं यह कौन जा डिस्टिक से ब्लॉंग करते हैं next question है the hills of Una district are the inner himalayas, aravali, shivaliks पीर पंजाल तो इसका जो सही अंसर हैगा शिवालिक्स आप सब को बता है कि हिमाचल में और जो रेंजिस हैं इंडिया में उसकी शौट रिक है KLJPD KLPD ओके और लास्ट में आता है शिवालिक, कराकुरम, लद्दाग, जासकर, पीर पंजाल द्वालादार, शिवालिक तो सब से जो लास्ट वाली आती है वो शिवालिक नेक्स विक्टोरिया व्रिज अट मंडी वस इनेक्टिट इन दा इयर तो जो फिप्टी सेवन का अंसर रहेगा हमारा ऑप्शन ए ओके सारी ऑप्शन बी 1877 को हुआ था है नेक्स विशन है कोड़ खाई वस फाइनली एनेक्स बाइट इन दा इयर तो इसका उप्शन है 1809, 1828, 1846, 1857 तो 58 का जो अंसर रहेगा हमारा उप्शन बी 1828 नेक्स विशन है तो इसका जो सही अंसर हैगा ऑप्शन A मन मोहन से ओके नेक्स विशन है रबिंदर नौट टैगोर और सुभाष चंदराबो पेंट फ्यू मन्थ अध गिलास्पूर डलहाजी डगसाई सुन्दनगर तो इसका जो सही अंसर रहेगा डलहाजी डलहाजी में उन्होंने कुछ टाइम स्पेंड किया था तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कौन से एर में वो लोग डलहाजी में आयते हैं नेक्स कुशन है कुलू इस टीफली नून एज दशहरा होली लवी बसंद पंचम तो इसका जो सही अंसर रहेगा दशहरा जो की धालपूर मैदान में सेलिबरेट किया जाता है हर साल और इंटरनेशनल फेर में आता है तो इसका जो सही अंसर रहने वाला है अप्शन एक चमबा नेक्स कुशन है दस्पिति अंदा सतलज में नियर द विलेज अव कांगडा पॉंदा साही पू स्पिति स्पिति अंदा सतलज तो इसका जो राइट अंसर रहेगा ऑप्शन C पू के पास जो की कि नौर में है तो इसका प्लेस बडू प्लेस बडू हैस बिकम नून फॉर पश्मीना शॉल्स पॉलिटेकनिक इंस्टिटूट हैंग ग्लाइडिंग फ्लोर स्केटिंग तो 64 का जो अंसर रहेगा पॉलिटेकनिक इंस्टिटूट है यहां पर बडू साहब के नाम से तो इसका पॉप्शन है तो 65 का जो अंसर रहेगा पॉप्शन दी पीटर आफ तो इसका पॉप्शन है 66 there is a mountaineering institute at कुफरी मनाली राजगर कोटगर तो इसका सही अंसर रहेगा मनाली नेक्स्टिशन है तो इसका जो अंसर रहेगा अप्शन दी पांगी नेक्स्टिशन है गुरु गोविन सिंग्स फोर्से देफेते दा फोर्से अफ राजा आफ श्री नगर एट बगानी श्री नगर का सॉली नेना देभी तो 68 का अंसर रहेगा अप्शन ए बगानी साहिब जो इनके बीच युदु हुआ था इसका जो सही अंसर रहेगा महासू शिपकी पास इन दा डिस्टिक ऑफ चंबा की नौर लॉल्सपिती शिम्ला तो शिपकी पास जो की डिस्टिक की नौर में है तो इसका अंसर रहेगा ओप्शन टी हरीपूर वाज दा कैपिटल अफ दा प्रिंसली स्टेट अफ तो इसका अंसर जो रहेगा ओप्शन सी गुलेर बुक ऑफ हिमालियन डिस्टिक ऑफ कोलू लहू एंड स्पिती रेटन वाई एक बार हम एक लिस्ट बनाएंगे जिसमें इतनी भी बुक्स हैं हिमाचल की उनके बारे में सब कुछ रिवाइस करेंगे इससे का और किन से किसको पदमृ नहीं मिला है तो चरनजित सिंह को मिला है यस पर्मार को नहीं मिला है यस पर्मार को फिसक श्राइब नेक्स कोईशन नाम एजल को किस नाम से जाना जाता है हिम्तem केसल रहेखा है काफी बार रिपीट हो चुक है क्वेशन है तो इसका सhi ऑंचर है पहाडी इन को स्रोजरीं डिउ के द्वारा पहाडी गांदी भोला जया था तो 75 का अंसर हो जाएगा हमारे पास आरके सिंग नेक्स विशन है दोक्टर येश्वन सिंग परमार इनवस्टी ऑफ होटी कल्चर और फोरेस्टरी है इस हैड क्वेटर एट पालंपूर सोलन ओचागाड नाहन तो ये परमार इनवस्टी जो है पालंपूर इस है ओचागाड के पास नेक्स विशन है श्राइन ओफ दियोट सिद्धा इन दिस्टिक ऑफ ब्लासपूर हमीरपूर मंडी उना तो ये जो दियोट सिद्ध का टैंपल है ये ब्लासपूर और हमीरपूर के बार्डर के बीच में आता है लेकिन ये हमीरपूर की तरफ को ज्यादा बिलॉंग करता ह तो इसलिए इसका अंसर रहेगा हमीरपूर ओके नेक्स विशन है चमुंडा टैंपल इस एट चेंदपूर्नी कांगडा बनीखेत धर्मशाला तो 78 का जो अंसर रहे गया हमारा ऑप्शिन दी धर्मशाला तो इसलिए अंसर रहेगा हमारा ऑप्शिन दी इन दा इयर आइंटीन सिक्टी सेवन उनना तहसिल वस इन दा डिस्टिक और तो इसलिए अंसर रहेगा हमारा ऑप्शिन दी आपको पता है 1972 में ये डिस्टिक बने थे तो ये खुश्यारपूर के अंदर आती थी ओके ये कांगडा के अंदर आती थी आपकर ना प्रिफ्टिक विखे अंदर प्रिफ्टिक अध्यू नियू प्रिफ्टिक अंदर उनना तो यहां पर केपिटल होती है वहीं पर उसका है इडगडर सेथी तो इसका अंसर रहेगा ऑप्शिन ए तो इसका जो राइट अंसर रहने वाला है यहां पर पालंपूर पांगी और तो इसका जो राइट अ सी इसका जो राइट अंसर रहेगा प्रिशमाय स्थित्यषिफ्षा दॉलादर कोन सेわかりड़ और यह ङो पांगी पांगी नेश्टीछ अन्च esf सिंम्लय और पांगी नेशर इस लोकेटिड एड चंबा हमीदपूर नाहन रामपूर तो डिस्टिक सिर्माओर में जो नाहन है डिस्टिक सिर्माओर का वहाँ पे यह महीमा लाइबरीरी है और इसकी जो स्थापनागरी जो अमर परकास थे उनकी एक डॉटर थी महीमा उसके नाम पे इस लाइबरेरी को जो ऑर्गनाइस किया गया था नेक्स्ट क्वेशन है सोभाष सिंग आठ गैलरी इस एट अंध्रेटा पॉंडशाइग भालंपूर नागर तो 87 का जो अंसर रहने वाला है हमारा ऑप्शन ए अंध्रेटा नेक्स्ट क्वेशन है लॉट दलहॉजी पेट एट लीस्ट वन व मिंजर फैस्टिवल इस सेलिब्रेटिड इन दिस्टिक ऑफ ओके तो इसका अब सभी को पता है बेसिकली अंसर तो इसका उप्शन है ब्लासपूर चंबा किनौर उना तो इसका राइट अंसर है चंबा एक तरह का फूल होता है जो कि मक्की जब बीस्ते है तो उसके उपर फूल आता है उसका नाम उसको लोकल लेंगोई जर का जाता है और इसलिए इस फैस्टिवल को उसी टाइम के दूरेशन में सलीब्रेट किया जाता है नेक्स्ट व्हसार्माचंडरवास यहां पर अप्शन शुकेद अंड ट्रिगर्था तो ओके दो इसका राइट एगा त गोर्खा फोर्स इस विच अटेक्ट अनुबर ऑफ हिल स्टेट इन हमार्चल पर्देश इन नाइटी इन सेंश्री वर लेट बाई माराजा महिंद्रा बरिंद्रा सहा अर्जुन सिंग गोर्खा राकस ताल 91 का जो अंसर रहने वाला है इसका नाम है राकस ताल नाम है इस सवर्स इन तोलादार, सुतलोत्री, मांसरोबर, सुतलोबर, सुतलोबर, कण्ड्ड नाइटी तोली जो अंसर रहेगा झे सम्छोड़ोबर इसका जो रहने वाला है option D okay next question है which of the erstwhile princely state named below does not fall with in the present earth की तहसील भागल कुनिहार मांगल बुशहर तो 95 का जो अंसर है option D which is in बुशहर जो की शिम्ला इस्टिक में है next question है the shrine of Renuka has something to do with पर्शुरामा, जमादगनी, संसारचंद्रा, युदिष्ट्रा तो 96 का जो अंसर है option A पर्शुराम next question है 97 चुरहा तसिल is in the district of चंबा, बिलासपूर, मंदी, शिम्ला 97 का जो अंसर है option A चंबा next question है last question इस वीडियो पंजाल मॉंटेश रेंज, टचेश ऑफ़ॉल, इन दिस्टिक ऑफ बलासपूर, के नौर, चंबा, शिर्मार so 98 का जो अंसर रहने वाला है option C चंबा okay तो यह रहा मैप हिमाचल का एक थोड़ा से रफली चा बैप अने तो इस तरह से यह ranges हैं, तो मैंने आपको बताया, लदाक, फिर स्टार्ट होती है पीर पंजाल, जासकर, दौलादार, और लास्ट में आती है, शिवालिक, तो इस तरह से यह mountain ranges हैं, जो की हिमाचल में present है, और उससे पहले आती है, के एल, के से करा करूम, लदाक, यह दोनों ranges हमाचल के बाहर है, और पिर पंजाल जू इन ज에 इन और हिमाचल में आ जो इस तरह से चमबा में पीर पंजाल का आती है, और उसके बद जासकर, उसके बाद दौलादार, और उसके बाद लास्ट में शिवालिक, तो मैं रफली नहीं में बना मुत्येंचल को सोगे आपो सम तो नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए, थैंक्यू